हेलो दोस्तों जी है दोस्तों आज हम फिल लेकर आएं एक जवर्जस सीरीज जी हां दोस्तों इस सीरीज में हम टोटल 1000 mcq डिसकस करेंगे किसके लिए यूपी ट्रुपलेस सी लेकपाल परिक्षा के लिए और किसके कोशिन हम mcq डिसकस करेंगे यहां पर ग्राम समाज एवं बिगास के जी हां दोस्तों 100% जो मैं कोशिन डिसकस कर रहा हूं ऐसे ही कोशिन आपको पेपर में देखने को मिलेंगे आए हम इस सीरीज का पहला पार डिसकस करेंगे और इसमें एप्रॉक्स 25 कुश्चिन हम आज डिसकस करने वाले हैं जियां दोस्तों सैसेन को स्टार्ट करने जे पहले आप से मेरी रिक्वेस्ट है कि चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने दोस्तों के बीच में शेयर करना अभी ना भूलें अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो और दोस्तों आप से मेरी रिक्वेस्ट है कि आप मुझसे टेलिग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं टेलिग्राम चैनल पर आप मुझसे जुड़ सकते हैं जहां आपको इन सारे लेक्चर्स की पीडियाफ पहले कोश्चन जे पहला कोश्चन क्या कहता है उत्तर प्रदेश में एक बर्स में नियूंतम कितनी ग्राम सभा की बैठक होनी चाहिए तो इसका सही आंसर है चार उत्तर प्रदेश में एक बर्स में नियूंतम चार ग्राम सभा होनी चाहिए मीनिममम फोर ग्राम सभा होनी ही चाहिए बात करते हैं second question क्या कहता है जिले का सर्बोच राजश्व अधिकारी होता है जिले का सर्बोच राजश्व अधिकारी कौन होता है तो यह होता है collector जिसको हम DM भी बोलते हैं जिसको हम DM and district magistrate भी बोलते हैं बात करते हैं next question क्या करता है भूमी सुधार हे तू कानून बनाने की सक्ति किस के पास है जिया दोस्तों भूमी सुधार भूमी सुधार को भूमी सुधार के लिए कानून बनाने की सक्ति किस के पास है यह है हमारी राज सरकार के पास राज सरकार के पास Question number 4 की बात करते हैं उत्तर प्रदेश में चकवंदी यूजना चकवंदी यूजना का प्रारम किस वर्स में हुआ यह आपके लिए important हो सकता है तो चकवंदी यूजना का प्रारम हुआ यह हुए हमाई 1954 में 1954 में Question number 5 की बात करते हैं चकवंदी समेती में कम से कम और अधिक से अधिक कितने सदश्य हो सकते हैं या होते हैं तो चकवंदी समीती में अधिक से अधिक और कम से कम कितने सदश्य होते हैं तो कम से कम 5 सदश्य होते हैं और अधिक से अधिक 11 सदश्य हो सकते हैं तो मेंज इस question का सही answer है option number B, 5 और 11 याद रखना समीटी में कित्ते सदस हो सकते हैं 5 और 11 ये question भी आपके लिए important हो सकता है बात करते है next question की, next question कहता है किस बर्स में जिला गजेटियर्स बिभाग की इस्थापना हुई जिला गजेटियर्स बिभाग की इस्थापना हुई जिला गजेटियर्स बिभाग की इस्थापना हुई clear दोस्तों तो ये कब हुई 1957 में next बात करते हैं जिला दंड नायक होता है ये कौन होता है जिला collector या DM next बात कर लेते हैं भारत में जिला प्रिशाशन पुस्तक के लिखाक है यप उस्तक किसने लिखी है भारत में जिला प्रिशाशन तो ये लिखी है एच के गोईल जीन है तो सही आंसर हो जाएगा अप्सिन नमबर एच के गोईल नेक्स बात कर लेते हैं भारत की संभीधान में जिला सब्द किस अनुछेद में ध्यान रखेगा पूँच रहा एक जिला सब्द जिला डिस्ट्रिक्ट बढ़ किस अर्टिकल या अनुछेद में तथा किस संदर में पिरियुक्त किया गया है जिया दोस्तों जो जिला सब्द है वो अर्टिकल या अनुछेद 233 में दिया गया है और यह किस के लिए दिया गया है जिला नियादीस के संदर में नेक्स बात करते हैं गिराम बिकास बिभाग की इस्थापना कब हुई? तो यह दोस्तों यह हुई है 1974 में 1974 में तो options number A हमारा सही है next बात करते हैं खसरे में कुल कितने खाने होते हैं जियां दोस्ते यहां लेकपल दो तरीके की document तैयार करता है एक होता है खसरा और एक होती है खतावनी एक होती है खतावनी जिसके हम आगे बाद अभी करेंगे खसरा और खतावनी तो यह पूच्छा है खसरे में कुल कितने खाने होते हैं तो यह खसरे में होते हैं total 22 column या खाने और वहीं खतावनी की बात करें तो खतावनी में होते हैं 13 next बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश भूराजश्व अधिनियम की धारा 33 में बढ़नित बारसिक रजिस्टर को किस नाम से जाना जाता है तो यह जाना जाता है खतावनी options number 20 is correct यह बारसिक रजिस्टर होता है लेकपाल का next बात कर लेते हैं गाउं में भूराजश्व बसूली का कार किया जाता है यह की आयाता है गिर्दावर दवारा clear दोस्तों next बात कर लेते हैं राजश्व परिशद राजश्व परिशद राजश्व परिशद राजश्व परिशद की इस्थापन इस्ट इंडिया कंपनी के शाशन कार में किस वर्स में हुई तो यह हुई है दोस्तों 1831 में तो याद रखना है राजश्व परिशद राजश्व परिशद इसी के अंतर राजश्व विभाग के अंतर ही यह आता है तो इसकी इस्थापना कब हुई थी इस इंडिया कंपनी में 1831 में options number A is correct बात करते हैं उत्तर प्रदेश चकबंदी अधिनियम कब पारित किया गया तो यह दोस्तों पारित किया है 1953 में clear next बात कर लेते हैं लेकपाल खसरा तयार करके अगले वर्स जमा कर देता है जिया दोस्तों लेकपाल खसरा हमने जैसे पिछले question लेकपाल खसरा और खतोने दो तरीके के document तयार करता है जिसमेंसे वो खसरा next बर्स किसको submit कर देता है जमा कर देता है अगले बर्स अपने उपर के अधिकारी को जिसको कहते है register register कानून go के पास सम्मिट कर देता है जमा कर देता है बात करते हैं सतरमे question की सतरमा question क्या कहता है निमलिखित मैंसे कौन सा चकवंदी का उध्देश नहीं है जी यहां दोस्तों तो क्या क्या options है options पड़ लेते है obligations पखन लेते हैं बड़े पैमाने की corporate खेती को बड़ावा देना ये नहीं है जोतों का उपेबवाजन रोकना सही है किर्सी जोतों का उपखंडन रोकना ये भी सही है किर्सकों के अलग-अलग खेतों को एक स्थान पर एकत्रित करना ये तो बिल्कुली सही है means चकबंदी का main aim होता है कि कई किसानों के खेत अलग अलग जगह पर होते हैं तो उनके खेतों को एक जगह पर कर देना ही चकबंदी कहलाता है चकबंदी कहलाता है मींस तो हमारे question का answer क्या हो जाएगा obsession number A बड़े पैमानी की corporate खेती को बड़ावा देना चकबंदी का अदेश नहीं है अधार में question की बात कर लेते हैं दोस्तों क्या कहता है भारत में संपत्ति का अधिकार यह है एक मौलिक अधिकार बिवेद अधिकार अर्थिक अधिकार तो यह हैं हमारा बिवेद अधिकार संपत्ति का अधिकार बिवेद अधिकार में आता है किलिया दोस्तों बात करते हैं 19 में क्या कहता है किस दस्तावेज में किसी गाउं के जमीन के टुकड़े और उस पर उगाई जहराई फसलों का विवरण लिखा होता है जी यहां दोस्तों लेकपाल साल में एक रेजिस्टर तैयार करता है जिसमें वो mention करता है कि किसी के खेत कहाँ है और वो उस खेत पर कौन सी फसल उसने उगाई है जी यहां दोस्तों वो उस दस्तावेट को कहते हैं खसरा अभी अभी पड़ा खहसरा में कुल 22 खाने होते है नेक्स बात करते हैं भू लेक निर्क चक कौन होता है तो होता है हमारा कानूनगो को ही भू लेक निर्क चक कहते हैं नेक्स बात कर लेते हैं किर्सी वर्स कब से कब तर लेकपल मानता है तो यह मानता है एक जुलाई से 30 जून नेक्स बात कर लेते हैं पटवारी परणारी का प्रारम सरप्रतम किसके शाशनकाल में हुआ था किसके शाशनकाल में हुआ था पटवारी तो यह सबसे पहले स्टार्ट हुआ था किसके में सेर साशनकाल में सरप्रतम पटवारी या लेकपल पिढणारी का प्रारम हुआ था नेक्स बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश लेकपल सेवा नियमा बली कब बनी जी हैं दोस्तों उत्तर प्रदेश में लेकपल के लिए नियमा बली किस इयर बनी तो यह बनी 2006 में 2006 में आएए बात कर लेते हैं कुश्य नमबर 24 की कुश्य नमबर 24 क्या कहता है प्रदेश में इस समय कुल कितने राजश्व नियाले हैं यह important हो सकता है कुल कितने राजश्व नियाले उत्तर प्रदेश में हैं इस समय कर्रेंटली उत्तर प्रदेश में 2333 राजश्व नियाले है means option number B is correct बात कर लेते हैं आज के आखरी question की 25 question की 25 question क्या कहता है संभीधान के किस अनुच्छेद के अंतरगत जिला collector जिला collector एडियम को अपने कारिकाल की सुरुक्षा सुरुक्षा प्रदान की गई है फिला दोस्तों के सानुच्छेद के दवारा यह 311 अनुच्छेद में एडियम अपने कारिकाल की सुरुक्षा प्रदान करना या article उसमें mention किया गया है जिला दोस्तों अज की वीडियो में इतने ही question next question में अगले 25 question मैं discuss करूँगा और इस series में total मैं 1000 mcqs mcqs discuss करूँगा जो लेकपाल के लिए important होंगे most important questions होंगे clear दोस्तों और बात करें और बात करें अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई है तो please like share subscribe जरूर करें और आज के वीडियो अच्छी आए तो please अपने friend को बीच में share भी जरूर करें आज के लिए thank you